Corpbiz.
नमस्कार, मैं हूं यश और आप सभी देख रहे हैं Corpbiz. आज हमारा समाज ऐसे ही उत्पादों से भरा पड़ा है जो हमारे समाज और पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव डालने की क्षमता रखते हैं। बदलते फैशन के इस दौर में आज जिस गति से हम अपने कपड़ों को बदलते जा रहे हैं, उससे कई ज़्यादा समस्याएं अब आने वाली हैं। जैसे पुराने कपड़ों का अपशिष्ट एक रूप में दिखाई देना अब शुरू हो चुका है और यह समस्या आगे चलकर भविष्य में काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम्स को क्रिएट कर सकती हैं, जिसका समय पर निपटान किया जाना बहुत ही ज़रूरी है। आज हम जो भी कपड़ों से बने उत्पाद उपयोग में लेते हैं, समय बीतने के साथ वह खराब अथवा उपयोग व पहनने लायक नहीं रह जाता है, जिस कारण कुछ समय बाद प्रयोग में लिए गए इन कपड़ों का ढेर अपशिष्ट के रूप में हमारे पास इकट्ठा हो जाता है। सामान्य तौर पर हम इस अपशिष्ट को या तो जला देते हैं या फिर इसे कूड़ेदान में फेंक देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, रिसाइकिल व्यवसाय कर फिर से उपयोग में इसे लाया जा सकता है। Recycling व्यवसाय की संभावनाएं और इसके अवसर के बारे में आज हम आपको बताएंगे कि टेक्सटाइल का Recycling करके आप उससे एक बेहतरीन बिजनेस शुरू कर सकते हैं। आज जिस तरह से प्रत्येक क्षेत्र में मानव निर्मित कचरे की बढ़ोतरी हो रही है, इसको देखते हुए इसका निपटान किया जाना प्राथमिक और अनिवार्य हो चुका है। जहां तक कचरे की बात करें तो किसी भी कचरे का निपटान करने के लिए दो विकल्पों की संभावना हो सकती है। पहला, कचरे को पूर्ण रूप से नष्ट, जलाकर या जमीन में दबाकर खत्म कर दिया जाए, जिससे पर्यावरण दूषित होगा। और दूसरा है कचरे का पुनर्विकरण यानी recycle कर पुनः उपयोग में बनाया जाने वाला एक सिस्टम जो पर्यावरण को दूषित बिल्कुल नहीं करेगा। आपकी और हमारी सहज समझ दूसरे विकल्प को ही चुनाव करेगी। तो इसका मतलब यह है कि Recycling का व्यवसाय शुरू करना एक लाभकारी बिजनेस हो सकता है। साथ ही बदलते समय के साथ पुनर्विकरण व्यवसाय को शुरू करने की आवश्यकता भी है, क्योंकि अगर समय से कचरे को Recycle नहीं किया गया तो जिस पृथ्वी पर हम रहते हैं वहां त्रासदी आना निश्चित है और इसके जिम्मेदार हम खुद होंगे। वहीं दूसरी ओर अगर हम इस कचरे को वेस्ट Recycling समय से करते हैं तो यह Recycling व्यवसाय हमें एक अच्छा मुनाफा कमा कर भी दे सकती है। आज बहुत ही कम लोग हैं जो जानते हैं कि कचरा भी कमाई का जरिया हो सकता है। अगर आपको इस Recycle व्यवसाय को शुरू करना है या इसके बारे में विस्तृत रूप में जानकारी पाना है तो इस वीडियो को पूरा और अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पुराने कपड़ों के Recycle व्यवसाय को कैसे शुरू करें, इसकी पूरी जानकारी साझा करने जा रहे हैं, जहां आपको इस वेस्ट Recycling प्लांट को शुरू करने के लिए बहुत सारे लोगों की ज़रूरत होती है।
उनमें से कुछ घटक ऐसे हैं जैसे कि मशीनरी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनकी आपको ज़रूरत होती है, जैसे रॉ मटेरियल, पंजीकरण, इसमें लागत कितनी आती है, मुनाफा कितना होता है, स्थान आदि की पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में डिटेल में देंगे। पहला शुरू होता है कपड़ों का रिसाइकिल व्यवसाय शुरू करने के लिए रॉ मटेरियल या कच्चा माल आप कहाँ से लाएंगे। देखिए, टेक्सटाइल वेस्ट रिसाइकिल बिजनेस या पुराने कपड़ों का पुनर्वीकरण व्यवसाय करने के लिए हमें बस एक ही कच्चे माल या रॉ मटेरियल की आवश्यकता होती है। यह कच्चा माल पुराने व कटे-फटे कपड़े, कपड़ों से बने थैले और फैब्रिक कैरी बैग के साथ बड़ी टेक्सटाइल मिलों से बड़े स्तर पर कटिंग के रूप में निकलने वाले कपड़े आदि हो सकते हैं। साथ ही यदि आप चाहें तो कच्चे माल की पूर्ति के लिए मैन पावर लगाकर घरों व दर्जी की दुकानों से एकत्र करवा सकते हैं। कच्चे माल के रूप में लिया जाने वाला पुराना कपड़ा बल्क में लगभग 20 से 30 रुपए प्रति किलो व कर्तनों के रूप में लिया जाने वाला टेक्सटाइल वेस्ट कपड़ा अच्छी गुणवत्ता का फैब्रिक कपड़ा लगभग 30 से 50 रुपए किलो के हिसाब से खरीदा जाता है। अब चलिए जानते हैं पुराने कपड़ों की Recycling के लिए मशीन कौन-कौन सी लगेगी, इसमें क्या-क्या मशीनरी की ज़रूरत हमें पड़ती है। देखिए, Recycling व्यवसाय शुरू करने के लिए हमें चार मशीनों की ज़रूरत होती है। ये मशीनें हैं फैब्रिक या क्लोथ श्रेडर मशीन, इसकी जो कीमत पड़ती है वो लगभग 15 लाख से शुरू होती है। अगला आता है फाइबर ओपनर मशीन, इसकी जो कीमत होती है लगभग 2 लाख से स्टार्ट हो जाती है। अगला आता है फाइबर क्लीनिंग मशीन, इसकी कीमत अस्सी हज़ार रुपये से शुरू होती है। अगला आता है बेलिंग प्रेस मशीन, इसकी जो कीमत है लगभग 1.5 लाख से शुरुआत होती है। अब चलिए थोड़ा सा प्रोसेसिंग के बारे में जान लेते हैं कि कपड़ों में लगे बटन आदि की छटाई करना, यानी कि जैसे कि कटे फटे कपड़े आपने ले आए हैं और उसमें से बटन को छाटना ही होगा और निकालना ही होगा, तो उसके लिए आप क्या उपाय करेंगे। अमूनन उपयोग किए गए पुराने कपड़ों में प्लास्टिक अथवा मेटल के बटन आदि लगे होते हैं, जिनका निकाला जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि मशीनें कपड़ों को प्रोसेस करने के लिए बनी होती हैं। यदि बटनों पर छटाई व्यापक तौर पर ना की जाए तो मशीनों की कार्यक्षमता पर बहुत प्रभाव पड़ता है। साथ ही मशीनों के पुर्जे भी खराब हो सकते हैं, जिससे आपका मशीन मेंटेनेंस का खर्चा बढ़ सकता है। इसलिए ध्यान रखें कि जो हम कपड़ा Recycling कर रहे हैं उसमें से बटन्स को पहले हटा दिया जाए इस मशीन के थ्रू। अब चलिए जानते हैं Recycle उत्पाद तैयार करने की विधि। अब पूरा सिस्टम हम डिस्कस करेंगे कि कैसे कैसे हम इस पे वर्क करेंगे। देखिए, कपड़ों की Recycling का काम में पूरा किया जाता है। प्रथम चरण जो होता है वो हम बता रहे हैं। पहला चरण क्या होता है, उसमें फैब्रिक क्लॉथिंग श्रेडर मशीन की सहायता से कच्चे माल या रॉ मटेरियल, पुराने कपड़े व कर्तनों को क्रश करके एक समान बनाया जाता है।
इस काम को करने में एक मैन पावर की ज़रूरत होती है, यानी कि इसमें बस एक आदमी की ज़रूरत पड़ती है। दूसरा चरण जो आता है उसमें है फैब्रिक क्लॉथ शेडर मशीन से प्रोसेस किए हुए मटेरियल को दूसरे चरण में फैब्रिक ओपनर मशीन की मदद ली जाती है। कपड़ों से धागों को अलग करने के लिए गर्म पानी से गीला किया जाता है, जिससे कपड़े फूल कर बाहर आ जाते हैं और फाइबर ओपनर मशीन में प्रोसेसिंग के लिए डाला जाता है, जहां फाइबर ओपनर मशीन कपड़ों में से एक एक धागे यानी थ्रेड को अलग कर देती है। इस मशीन को ऑपरेट करने में कम से कम दो मैन पावर की ज़रूरत पड़ती है। तीसरा चरण है कपड़ों से धागे अलग हो जाने के बाद प्रोसेस हुए मटेरियल की सफाई की जाती है। यह सफाई का काम फाइबर क्लीनिंग मशीन की सहायता से किया जाता है। बाकी मशीनों की अपेक्षा इस मशीन की प्रोसेस में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। इस मशीन को ऑपरेट करने में कम से कम दो मैन पावर की ज़रूरत पड़ती है। चौथे चरण में मटेरियल की सफाई हो जाने के बाद सबसे आखिर में बेलिंग प्रेस मशीन की मदद से मटेरियल को दबाकर यानी कि कंप्रेस कर कर बड़े-बड़े लोफ्ट या गट्ठर के रूप में तैयार कर लिया जाता है। यह तैयार लोफ्ट या गट्ठर ही आपका उत्पाद है जो बेचने के लिए पूरी तरह से रेडी होते हैं। बेलिंग प्रेस मशीन को ऑपरेट करने में कम से कम एक आदमी की ज़रूरत तो पड़ती ही पड़ती है। चलिए अब जानते हैं कि कपड़ों का रिसाइकिल व्यवसाय शुरू करने के लिए आवश्यक स्थान कहाँ से हमें मिलेगा। देखिए, टेक्सटाइल वेस्ट रिसाइकलिंग व्यवसाय या फैक्ट्री शुरू करने के लिए कम से कम 4000 वर्ग फुट स्थान या जगह की हमें ज़रूरत होती है, जहां प्लॉट कम से कम 3700 वर्ग फुट क्षेत्र पूरी तरह से धूल, बारिश, मिट्टी व प्रदूषण से संरक्षित होना चाहिए। साथ ही प्लॉट में मशीनों के स्थान ऐसे निर्धारित किए गए हों जिससे कर्मचारी को काम करने व कच्चा माल तैयार करने में या सुरक्षित रखने में किसी भी तरह की कोई असुविधा ना हो। इस स्थान पर बिजली आदि की उचित व्यवस्था का होना अनिवार्य है। अब चलिए जानते हैं कि उस स्थान पर बिजली की आपूर्ति कितनी ज़रूरत है। देखिए, इस चीज़ को समझिएगा। टेक्सटाइल वेस्ट रिसाइकलिंग व्यवसाय में मशीनों आदि की सुगम संचालन के लिए कम से कम 60 से 80 किलोवाट क्षमता के बिजली कनेक्शन की जरूरत हमें पड़ेगी। यह क्षमता मशीनों के चयन आधार पर सुनिश्चित की जा सकती है। साथ ही प्लांट में बिजली को नियंत्रित व पर्याप्त आपूर्ति के लिए नीचे बताए गए उपकरणों का यूज होना चाहिए, जैसे इलेक्ट्रिकल पावर पैनल, इसकी जो कीमत होती है वो लगभग पचास हज़ार से शुरू हो जाती है। डीजी सेट कंट्रोल पैनल, इसकी भी कीमत लगभग पचास हज़ार से शुरू होती है। फिर आता है इलेक्ट्रिक जनरेटर, इसकी जो कीमत है लगभग नब्बे हज़ार से स्टार्ट होती है। अब देखिए, व्यवसाय में मैन पावर या कर्मचारियों की आपको कितनी ज़रूरत पड़ेगी, इस बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। देखिए, बड़े स्तर पर प्रत्येक Recycling व्यवसाय में मैन पावर या कर्मचारियों की जरूरत पड़ती ही है। पुराने कपड़ों का Recycle व्यवसाय को शुरू करने में कम से कम आठ से दस मैन पावर या कर्मचारियों की आवश्यकता तो हमें पड़ती ही पड़ती है। ये कर्मचारी मैनेजर, मार्केटर, लेबर और सफाई कर्मचारी आदि हो सकते हैं। कपड़ों की Recycling व्यवसाय का पंजीकरण अब जान लेते हैं कि रजिस्ट्रेशन हमें कैसे और कहां-कहां कराना है। कोई भी व्यवसाय अथवा कारोबार शुरू करने से पहले एक एंटरप्रेन्योर को अपनी कंपनी का फर्म का पंजीकरण कराना अनिवार्य है, क्योंकि किसी भी व्यापार को शुरू करने के लिए पहला मानक पंजीकरण या रजिस्ट्रेशन लेना ही होता है। कपड़ा Recycle व्यवसाय को शुरू करने के लिए एंटरप्रेन्योर को अपनी फर्म पंजीकरण के बाद फर्म के नाम से एक बैंक खाता खोलना अनिवार्य है। इसके बाद फैब्रिक वेस्ट मटेरियल को Recycle करने वाले व्यवसाय या कारोबार को शुरू करने के लिए भारत सरकार द्वारा निर्धारित किए गए मानक प्रमाण पत्रों का पंजीकरण कराना पड़ता है। यह पंजीकरण है जैसे firm registration, MSME registration, factory licence, GST number, NOC certificate from pollution department और फायर कंट्रोल बोर्ड। इन सभी से आपको परमिशन और रजिस्ट्रेशन कराना होता है। तो ये थी पूरी जानकारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री के बारे में या टेक्सटाइल को Recycling आप कैसे कर सकते हैं। अब अगर आप भी अपना पैर जमाने वाले हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्री में या इसका व्यवसाय करने जा रहे हैं तो आप हमारी Corpbiz टीम को संपर्क कर सकते हैं। हम हर कदम पर आपके साथ हैं, आपकी हर तरह से सहायता करते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ ही वो बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। देखते रहिए Corpbiz, the power of collaboration. धन्यवाद।